फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस चैनल में। मैं अभिषेक आपको स्टील सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ। मैंने इससे पहले चार लेक्चर दे दिए हैं और आपने वो नहीं देखा है तो आप वो ज़रूर देखें, क्योंकि आज उसी के बेसिस पे मैं आप लोगों को न्यूमेरिकल करवाऊँगा। तो यहाँ पर मैंने आपकी बुक से ही कुछ न्यूमेरिकल लिए हैं। तो आइए देखते हैं कि यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक दोहरे रिवेट बट जोड़ में मुख्य प्लेटों की मोटाई 12 एम mm तथा कवर प्लेटों की मोटाई 8 एम mm है। रिवेट व्यास 22 एम mm हो तथा पिच 70 एम mm हो तो जोड़ का सामर्थ्य एवं दक्षता ज्ञात कीजिए। अनुज्ञेय प्रतिबल एफ टी बराबर डेढ़ सौ, एफ एस बराबर सौ तथा एफ बी बराबर तीन सौ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका गिवन डाटा, हम पहले ये लिखेंगे, एग्जाम में हम यही गलती करते हैं, पहले हमें लिखना होता है इसमें क्या-क्या दिया गया है, तो जो जो डाटा दिया गया है हम उसे लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर रिवेट का व्यास दिया है बाईस एम एम, तो यहाँ पर हम डेढ़ एम एम एक्स्ट्रा बढ़ा के लेते हैं, तो इसे हम ग्रॉस डाया कहते हैं, क्योंकि अगर हमें रिवेट लगाना होगा तो हम डेढ़ डेढ़ एम एम एक्स्ट्रा नहीं लेंगे तो फिर उसमें उसके होल में रिवेट को हम नहीं लगा पाएंगे, इसलिए हम डेढ़ एम एम एक्स्ट्रा लेंगे। अगर पच्चीस एम एम या उससे ज़्यादा, पच्चीस एम एम ज़्यादा होगा तो हम दो एम एम एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर रिवेट का ग्रॉस डाया साढ़े तेईस एम एम हो जाएगा। उसके बाद रिवेट पिच जो है सत्तर एम एम दिया हुआ है, और यहाँ पर ये देखिए जो ऊपर एक कवर प्लेट है, नीचे कवर प्लेट है। उसके बाद यहाँ पर डबल रिवेट है, यहाँ पर डबल रिवेटिंग की गई है। उसके बाद एक कवर प्लेट ऊपर है, एक कवर प्लेट नीचे है। तो मैं आगे बात करता हूँ, आगे क्या दिया है। मुख्य प्लेट की मोटाई बारह एम एम दी गई है और कवर प्लेट की मोटाई आठ एम एम यहाँ पर दी गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अनुज्ञेय प्रतिबल एफ टी यानी टेंसाइल स्ट्रेस दिया हुआ है डेढ़ सौ और शियर स्ट्रेस दिया हुआ है सौ और बियरिंग स्ट्रेस दिया हुआ है आपका तीन सौ न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और पिच की लंबाई के लिए जोड़ की सामर्थ्य, तो हम देखते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ कितना होगा पिच की लंबाई के लिए। तो यहाँ पर ये फार्मूला है P T equal to P minus D T into F T. तो हम यहाँ पर पिच की लंबाई रखेंगे सत्तर एम एम माइनस तेईस दशमलव पाँच एम एम डी आपका डायमीटर है रिवेट का। उसके बाद ब्रैकेट बंद कर देंगे, फिर इंटू ट्वेल्व जो है आपके प्लेट की मोटाई है बारह एम एम, क्योंकि यहाँ पर देखिए आठ एम एम ये कवर प्लेट की मोटाई, ऊपर वाले प्लेट की मोटाई आठ एम एम है और नीचे वाले प्लेट के भी आठ एम एम, तो ये सोलह एम एम हो जाएगी। लेकिन हमारे मेन प्लेट की मोटाई केवल बारह एम एम है। जो ये प्लेट है इसकी मोटाई, ये वाली प्लेट इसकी मोटाई बारह एम एम है, लेकिन ऊपर और नीचे मिला देंगे हम दोनों प्लेट कवर प्लेटों को तो इनकी मोटाई सोलह एम एम हो जाएगी। इसलिए हम मुख्य प्लेट की मोटाई लेंगे जिसकी मोटाई बारह एम एम है। उसके बाद हम इसके टेंसाइल स्ट्रेस से गुणा कर देंगे। ये देखिए यहाँ पर टेंसाइल स्ट्रेस आपका दिया है हुआ है डेढ़ सौ, हम इससे गुणा कर देंगे तो हमारा टेंसाइल स्ट्रेस का मान आ जाएगा। अब हम शियर स्ट्रेस निकालेंगे, हम इसकी कैलकुलेशन आप कर लीजिएगा। इस, इसके बाद हम निकालेंगे शियर स्ट्रेस। इस प्लेट में दो कवर प्लेट होने के कारण से रिवेटों का डबल शियर होगा तथा जोड़ दोहरा होने से रिवेट पिच में दो रिवेटों की संख्या होगी। मैंने आपको पहले ही बताया यहाँ पे दो डबल रिवेट लगे हैं और उसके बाद डबल प्लेटें भी लगी हैं, तो यहाँ पर दोहरा शियर होगा और उसके बाद दो रिवेट भी लगे हैं। तो यहाँ पर हम फार्मूले में पी एस बराबर टू इंटू टू हम इसलिए गुणा कर रहे हैं क्योंकि दो प्लेट लगी हुई है और दो रिवेट लगा है। उसके बाद pi by four D square, मैंने आपको बताया था इसकी, इसको याद करने की ट्रिक कि pi by four D square आप जानते हैं ये एरिया जो है आपका सर्किल का एरिया होता है। उसके बाद उसके अनुज्ञेय प्रतिबल से गुणा कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए टू इंटू टू, यहाँ पर टू प्लेट है, टू कवर प्लेट है, उसके बाद टू रिवेट है, उसके बाद into pi by four into twenty three point five square, फिर इंटू हंड्रेड से गुणा कर देंगे। हंड्रेड आपका दिया हुआ है, गुणा करेंगे तो इसका आंसर जो आएगा एक सौ तिहत्तर दशमलव पाँच दो किलो न्यूटन में आएगा। यहाँ पे डायरेक्ट, और इसे आप एक हज़ार से गुणा करके किलो न्यूटन भाग करके आप न्यूटन में बदल सकते हैं, गुणा करके तो यूनिट है आप चेंज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद बियरिंग स्ट्रेंथ की मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर मुख्य प्लेट की मोटाई दी है बारह एम एम, उसके बाद कवर प्लेट की मोटाई दी है। दोनों प्लेट जब हम देख जोड़ेंगे तो यहाँ पर इसकी मोटाई हो जाएगी सोलह एम एम। यहाँ दोनों में बियरिंग बारह एम एम मोटाई पर होगा, क्योंकि ये देखिए बारह एम एम पर होगा, क्योंकि इसकी मोटाई मेन प्लेट की मोटाई ली जाएगी, जो कम होती है हम उसी को लेते हैं, ज़्यादा हम नहीं लेते हैं। तो हम आगे बढ़ते हैं, पी वी बराबर होगा two into two D T, उसके बाद एफ बी। यहाँ पर दो पीछे है इसलिए हम यहाँ पे टू से गुणा कर दिए। आप घबराइएगा मत, यहाँ से टू से हम लोग गुणा कर दिए हैं क्योंकि यहाँ पर दो रिवेट लगाया गया है, इसलिए हम बियरिंग स्ट्रेंथ निकाल रहे हैं। फिर हम इसे इजीली कैलकुलेट करके हम इसका मान डी का मान तेईस दशमलव पाँच दिया है। उसके बाद टी की मेन प्लेट की मोटाई हम ले रहे हैं बारह एम एम, उसके बाद बियरिंग स्ट्रेंथ का मान तीन सौ एम एम दिया हुआ है, तो कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर सोलह बानवे मतलब सोलह हज़ार सोलह एक लाख उनहत्तर हज़ार दो सौ न्यूटन या एक सौ उनहत्तर दशमलव दो किलो न्यूटन इसका आंसर आ जाएगा। आपको इसी तरीके से एग्जाम में भी लिखना है, क्योंकि अगर आप इधर उधर लिखेंगे आग, मतलब प्रोसेस आप सही से नहीं लिखेंगे तो वहाँ आपके नंबर कट जाएंगे। तो इसलिए ऐसे ही प्रोसेस में आपको इसी तरीके से लिखना है, तभी आपको पूरा नंबर वहाँ पे एग्जाम में मिलेगा। तो यहाँ पर ठोस प्लेट की सामर्थ्य जो हम निकालेंगे, यानी प्लेट की सामर्थ्य कितनी है, तो यहाँ प्लेट की जो पिच की लंबाई यहाँ पर दी गई है, उसके बाद इसकी मोटाई दी गई है, उसके बाद इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ दिया गया है। तो फिर सेवेंटी इंटू ट्वेल्व इंटू इसको हम गुणा करके निकाल लेंगे और इसका मान आ जाएगा एक सौ छब्बीस किलो न्यूटन। अब जोड़ की वास्तविक सामर्थ्य क्या होगी, जो इन तीनों में जो मान सबसे कम होगा, देखिए यहाँ पर सबसे कम मान है तिरासी दशमलव सात, ये मान मिनिमम है। यहाँ पर हम देखते हैं कि इसमें जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है इसका मान मिनिमम है, ये देखिए, तो हम इसी का मान इसमें लेंगे। देखिए इसका मान कम है तो इसलिए यही इसकी मेन स्ट्रेंथ होगी, क्योंकि मैक्सिमम स्ट्रेंथ का कोई मतलब नहीं है। जब प्लेट कम, पता चला प्लेट फेल कर गई, रिवेट फेल कर गया, जो पहले फेल कर जाएगा वही उसकी स्ट्रेंथ होगी। तो यहाँ पर हम जोड़ की दक्षता निकालेंगे, जो वास्तविक सामर्थ्य होगी। वास्तविक सामर्थ्य क्या है? जो मिनिमम होगी, जो स्ट्रेंथ मिनिमम होगी वही वास्तविक सामर्थ्य है। और ठोस जो प्लेट की सामर्थ्य होगी, प्लेट की सामर्थ्य देखिए यहाँ पर ठोस प्लेट की सामर्थ्य कितनी है, यहाँ पर 126 किलो न्यूटन है। उसके बाद फिर तिरासी दशमलव सात अपान एक सौ छब्बीस इंटू हंड्रेड, हंड्रेड से गुणा करके हम इसे परसेंटेज में चेंज कर लेंगे। तो यहाँ पर इसकी स्ट्रेंथ छाछठ दशमलव चार तीन होगी, अतः इसकी दक्षता हमने छाछठ दशमलव चार तीन निकाली है, इसकी दक्षता इतनी होगी। ये देख लीजिए हमने निकाली है। इसी तरीके से आपको एग्जाम में लिखना है। ये नम, ये क्वेश्चन आएगा तब पाँच या दस नंबर में आपको देखने को मिलेगा। अब मैंने दूसरा क्वेश्चन एक और लिया है, तो आइए बढ़ते हैं, देखते हैं वो क्वेश्चन क्या है। दस एम एम मोटी दो प्लेटों को एकल रिवेट जोड़ द्वारा जोड़ने हेतु रिवेट जोड़ का विकल्पन करें। अनुज्ञेय प्रतिबल एफ टी बराबर डेढ़ सौ, उसके बाद एफ एस बराबर नब्बे तथा एफ बी बराबर दो सौ सत्तर न्यूटन एम एम स्क्वायर लीजिए। अब यहाँ पर हम देखते हैं गिवन डाटा दिया है, दोनों प्लेटों की मोटाइयाँ दस एम एम दी गई हैं, यानी यहाँ पर देखिए दो प्लेट अलग-अलग हैं, उनको जोड़ना है। और यहाँ पर इस क्वेश्चन में ही क्लियरली साफ कर दिया है कि दो प्लेटों को एकल रिवेट द्वारा जोड़ना है, एकल रिवेट लैब, लैब जॉइंट जोड़ना है। ये देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में लिख दिया गया है कि लैब जॉइंट द्वारा, अगर ना दिया होता तो हम बट जॉइंट लेते क्योंकि वो अच्छा माना जाता है। आगे हम बढ़ते हैं, एफ टी का मान दिया है डेढ़ सौ, एफ एस का मान दिया है नब्बे, एफ बी का मान दो सौ सत्तर न्यूटन पर एम एम स्क्वायर ये दिया है, ये सारा डाटा इसमें दिया है। उसके बाद यहाँ पर रिवेट का व्यास का डाया नहीं दिया है, अतः अनविन का फार्मूला हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया है, आप देख लीजिएगा। अनविन का फार्मूला अगर नहीं दिया रहेगा तो आपको डाया निकालना पड़ेगा वहाँ से, नहीं तो क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर अनविन का ये फार्मूला होता है six point zero five under root T. यहाँ पर हम प्लेट की थिकनेस को रखेंगे और उसके बाद इसका डाया निकाल लेंगे। प्लेट की थिकनेस टेन एम एम है तो यहाँ इसका डाया उन्नीस दशमलव एक तीन आ जाएगा, लेकिन हम यहाँ पर बीस एम एम लेंगे क्योंकि मार्केट में इसी डाया के रिवेट उपलब्ध होते हैं, तो जो उपलब्ध होंगे तो उसी हिसाब से हम इसका मान लेते हैं। हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ग्रॉस डाया हम डेढ़ एम एम एक्स्ट्रा जोड़ देंगे इसे लगाने के लिए, इसको मैंने आपको आगे बता दिया है। इसकी भी शियर स्ट्रेंथ निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए pi by four D square F S, lap जोड़ में सिंगल शियर होगा, क्योंकि देखिए मैं आपको बताता हूँ, ये हमने दो प्लेटें ली, एक ऊपर रखा एक नीचे रखा। यहाँ पर जब हमने रिवेटिंग कर दी तो ये अब जब इधर हम बल लगाएंगे इधर तो सिंगल शियर होगा, यहीं पे केवल शियर होगा क्योंकि एक रिवेट लगा है। अगर डबल रिवेट लगा होता तब यहाँ पर डबल शियरिंग होती, यहाँ पर सिंगल शियरिंग हो रही है।
तो यहाँ पर हमने सिंगल शियरिंग का मान निकाला और इसके बाद ये आया इसका मान बत्तीस दशमलव छः सात किलो न्यूटन। अब हम इसके बियरिंग स्ट्रेंथ का मान निकालते हैं। तो पी बी बराबर हमें फार्मूला पता है D T into F B. फिर उसके बाद हम इसके डायमीटर, इसकी थिकनेस, उसके बाद इसकी बियरिंग स्ट्रेंथ से गुणा कर देंगे तो ये हमारा इसका मान निकल आएगा अट्ठावन दशमलव जीरो पाँच। इसमें अपर ऊपर सामर्थ्य पी एस न्यूनतम है, यहाँ पर शियर स्ट्रेंथ का मान जो है न्यूनतम है, अतः इसे तनन सामर्थ्य के बराबर रखने पर इसके बाद हम इसको पी टी बराबर पी एस रख देंगे। तो यहाँ पर पी माइनस, यहाँ पर ये देखिए जो ये पी टी है ये टेंसाइल स्ट्रेंथ है, उसके बाद जो पी एस है शियर स्ट्रेंथ। तो यहाँ से हम पिच की लंबाई निकालेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम पी माइनस डी, उसके बाद टी, फिर एफ टी बराबर pi by four D square into F S, ये आप जानते हैं इसका फार्मूला होता है, यहाँ पर मैंने ऊपर आपको बताया भी है, तो इसके बराबर रखेंगे। फिर पी माइनस इक्कीस दशमलव पाँच इंटू टेन इंटू डेढ़ सौ बराबर बत्तीस हज़ार छः सौ सत्तर, यहाँ पर इसका मान रख के हम पी का मान निकाल लेंगे। पी का मान यहाँ आपका आएगा तिरालीस दशमलव दो आठ। तो यहाँ हम लोगों को पता है कि न्यूनतम पिच का मान इसके डाया का ढाई गुना से कम नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा होना चाहिए, इससे कम इसका मान नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर ये कम है क्योंकि इसका डाया ये ढाई गुना रखेंगे तो इसका डाया जो है रिवेट का बीस है, जब इसका डाया बीस है, जब इसका मान हम रखेंगे तो ये पचास आएगा, यानी तिरालीस दशमलव दो आठ कम है। तो हम क्या करेंगे, अतः जोड़ में बीस एम एम व्यास के रिवेट पचास एम एम पीस रखते हुए लगाएंगे। तो ये हमारी पूरे रिवेट की डिजाइन हो, इस पूरे प्लेट के रिवेट की डिजाइन हो गई। और हाँ, मैं आप लोगों को फिर बता रहा हूँ, अगर आपकी इसकी इस, इस लेक्चर की PDF चाहिए तो मैं Telegram पर सुनील सर से कह के डलवा दूंगा, आप लोग वहां से डाउनलोड कर लीजिए, इसकी PDF भी आप देख लीजिए। और इस वीडियो को तो आप कई बार देखिए क्योंकि न्यूमेरिकल है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे अपने से लगाएंगे, क्योंकि वहाँ पे क्या करते हैं वो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा देते हैं, बदल देते हैं, तो प्रैक्टिस नहीं किए रहेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, वहाँ गड़बड़ हो जाएगा। तो आपको प्रैक्टिस करनी है बढ़िया से, उसके बाद आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए, क्योंकि अगर सत्रह के बाद लॉकडाउन खुलता है तो एग्ज़ाम आप लोगों का बहुत जल्दी करवाया जाएगा, ज़्यादा गैप भी पेपर में नहीं होगा, तो फाइनल ईयर है, अगर गड़बड़ हो गई तो दिक्कत हो सकती है आप लोगों के लिए आगे तैयारी वगैरह में। तो आप लोग प्लीज़ इस पर ध्यान दीजिए, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकली सब्जेक्ट है, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो भूल जाएंगे, तो दिक्कत हो जाएगी। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और आप लोग कमेंट नहीं करते हो, कमेंट ज़रूर कर दिया करिए, ताकि पता तो चले कि आप लोगों को लेक्चर समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। बताइए, अगर कोई दिक्कत हो तो इसमें हम और इम्प्रूवमेंट लाएं। तो ओके, धन्यवाद।